गूजर कितनी दिल की गैराईयों से आपको चाहते हैं ये सर्विदित हैं मीना समाज के कदावर नेगता को आप आतंकी की समान उपादी देते हैं जाट समाज की बेटी मंजु को नाते के नाम से लेकर आप चड़ेतर हनन करते हैं ये तीनों गूजर, मीना और जाट खेतियार हैं और कॉंग्रेस के मूल वोट बैंक हैं 45% से जादा राजिस्थान में इसका हिस्सा है गजब की शोशल इंजिनियरिंग कर रहें और छे महीने बाद हम चुनाव में जाना चाहते हैं यहां सितमगरी के तरीके सिखाए जाते हैं निगाहें उटती नहीं खम उठाए जाते हैं मैं मुख्यमंत्री जी से अनुरोड करूँगी कि इस रिवेंशjemु पंचियूट, क्योंकि मैं ने आपके आतंकीक, कि उस उपाधी की और नाते की उस वक्तेवे की निंदा करी तो महाँ पर जेडी सी मेरे ओस्या की 44 सड़कों को रातो रात मना कर देता है इस पॉलिटिकल रिवेंज़वल एटिटूट लेट राधिस्तान सीड कि अगर मैं सही पर सही खड़ी होकर अपने दल के लिए अपने समाज के लिए मंजू जाट हमारे समाज का गौरवेव विरांगना अभी जाट माकम हुआ था नहीं सुनेंगे हम इस तरीकी की प्रता ये सुनने के लिए हम उच्छ सर के सदन के अंदर नहीं खड़े हुए आप हमारी पार्टी से हो सकते हैं और ये सरकार का वक्तव ये नहीं था सरकार का वक्तव ये इतना था कि कब-कब F.I.R. हुई और कब-कब हमने अरेस्ट किया और मैं इस बात का मुख्यमंत्री जी के इस बात का समर्थन करती हूँ कि हमें परिवार के बाहर नौकरी नहीं देनी चाहिए उसका कारण है कि अगर हमने परिवार के बाहर नौकरी देई तो जो हमारा पीछे रूरल बैक्ग्राउंड है उसके अंदर हो सकता है कि पियर में ब्लैक मेल करने के जाईए तुम नौकरी लेके आईए किसी की नहीं तो हम घर में नहीं रखेंगे इसलिए हमें परिवार के बाहर नौकरी नहीं देनी चाहिए वो बच्चे शहीद के बच्चे डॉक्टर इंजिनियर आईएस बनने चाहिए लेकिन किसी कारण अगर किसी की हेल्थ अच्छी नहीं कहीं कोई आक्सिडेंट हो जाए और वो उच्च पढ़ाई नहीं ले पाए तो वो नौकरी उसके लिए रिजर्व होनी चाहिए ये कहकर आप मत तालिए कि वो नाते में गई और आपने कभी देवर को दिया है क्या मत करिए इस तरीके से चलिए अपने सरकार का रुकिए मैं फिनिश कर रही हूँ ये सरकार का वक्तवे मैं से अग्री करती हूँ लेकिन आपने वक्तवे को कैसे पेश किया आप कहिए कि उन्होंने बैन हैंडलिंग हुई काज फोड़े ये किये आतंकी के समान कैसे कह देंगे और उसकी प्रतिकरिया क्या हुई कि आपने पहले उनके नेता को कहा और दूसरे दिन हमारे प्रभारी को आतंकी कह दिया ये कौन सो धारन हम सेट करेंगे मैं अर्च मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि मैं मुख्यमंत्री से अर्ज करूंगी कि यकायक जो 44 रोडों को रोक दिया गया है उसमें आप सीरिसली इंटवीन करिये और मंत्री जी क्योंकि आजकर जिद पे आजाते हैं और उनकी जिद सबसे बड़ी होती है उसके आगे सब नदमस्तक हो जाते है वो अगर जिद प्याड़ गए और ये रहा कि हम ये 44 सड़के उसिया में नहीं देंगे तो मैं इनी वीरंगनाओ की तरह मुँ में घास लेकर उसिया की जनता के लिए धरने में बैटूंगे आप में दम है तो 3 बज़े उठा ले ना मेरे मेरे खूने आर्जू को वो समझ रहे है पानी मेरे खूने आर्जू को वो समझ रहे है पानी मेरी रोडे रोक कर नहीं कर मेरा हाथ मरोड पाएंगे आप मैं सही के लिए खड़ी हूँ उन्जद प्रतिन दियू से और कभी उसमें मेरे को गुरेज नहीं हुआ है चे महीने की अवधी है हम सब चुनाव में जा रहे हैं यह जो मिनिस्ट्री है इनके पास जिस कलम से दसकत करते हैं इस पे इतना मत तिराईए यह भी उधार किये मुख्यता मांग मेरी जिस बिंदू पे मैं बोलने के लिए स्वाइट श्राशन पे खड़ी हुई हूँ कि यह जो सत्रा पंचायते मेरे विधान सभा की आई है जेडिये के अधीन आती है इन सत्रा पंचायतों के 44 रोडों के प्रस्ताव जेडिये के अंदर पिछले कितनी सालों से धूल चक रहे है पांक साल का ये कारिकाल है आखरी बजट सत्र है एक सूत सड़क जेडिये के हाँ से ओसियां के अंदर आवंटत नहीं कुई एक सूत काग्जों में भी लीपापोती करने का काम नहीं किया गया बहुत जादा पीछे पढ़ने पर दोहजार बीस के अंदर जेडी सी थे इंदर जी त्यादा उनको परस्यू किया गया तो उनने कहा कि मार्च तक का तो हमारे पास में इतना बजट नहीं है कि हम इन सरकों को ले ले आने वाले वित्यवर्ष के अंदर Consolidated Fund में लेकर इसे हम करवा देगी मेरा कहना था कि इतने साल तक आपने नहीं दी है बीच के यर में दे दीजे एलेक्शन यर के अंदर तो एक तलवार लटक जाएगी आप टेंडर कर पाएंगे हो पाएगा नहीं वगा हमारे को इतनी सड़कें चाहिएं आप कम से कम बीच के 21-22 के वर्ष में दे दीजे और उन्होंने इन 44 सड़कों के एस्टिमेट की राशी को Consolidated Fund के अंदर लेकर पारित कर दिया बट मीनवाइल ही वस ट्रांसवर्ड आउट पोस्टे आउट तो भी कलेक्टर इन वन ओफ दिस्ट्रिक्स जेडीसी बदलते रहे नए जेडीसी आते रहे कहरें करवारें अब करवारें प्रस्ताव चल रहें सब कुछ कर रहें जो भी वर्थमान में नए जेडीसी आएवे हैं मिस्टर नवीन उन्होंने कहा मैं जल्दी इसकी ASFS निकलवा कर बहुत जल्दी एक महीने का आप समय मुझे दीजीं मैं इसको करवात हुआ हम निरंतर इसकी Review Meetings लेते रहे दो महीने से एक महीने एक महीने से पंदरा दिन पंदरा महीने से एक हफता आज तक तो एक हफता आया नी छे महीने हमारे चुनाफ के बचीं और नौर्थ और वेस्ट जोन के इन एक्सियन से हम निरंतर करते रहें जेडिये का चेर्मेन वहाँ पर है ने जेडीसी है इस अगर्वर्वन्मेंट सर्वेंट और यह जेडीसी बगल रहे है और हम यहाँ पर बैठे हैं कि हमारी रोडे स्विक्रित नहीं हुए और मैं निरंतर उन चेर्डीसी से बात कर रहे हूं मेरे मोबाइल को अगर देखेंगे तो हर पंद्रा बीस दिन से बात करते हैं वो मुझे रिव्यू रिपोर्ट वाट्स अप करते हैं मैडम अब इतनों की A.S. हो गई है अब इतनों की F.S. हो गई है यह प्रगती रिपोर्ट है और लेटिस मैं अब दो दिन की सितिय आपको बताना चाहती हूँ कि मैंने लेटिस में रिव्यू मीटिंग करी और मैंने नॉर्थ और वेस्ट जोन्स के दोनों एक्सियंस को बताया मैं दोनों नॉर्थ वेस्ट की इनको टेबल करूँगी यहाँ पर और बात करके यह बात हुई कि 70 प्रतिशत से जादा जो रोज हैं उसमें पटवारी की रिपोर्ट बागी थी कुछ एएस हो गई कुछ एफएस हो गई कुछ एएस से एफएस के लिए प्रगती पर थी आई कॉल दे जेडीसी और मैंने जेडीसी से कहा कि 70 प्रतिशत से जादा दोनों के अंदर एक पटवारी की रिपोर्ट के लिए लंबित हैं कितना टाइम लगता है एक पटवारी को जाकर एक रिपोर्ट लेकर आकर देने के लिए आप साल भर से अंदर एक पटवारी की रिपोर्ट नहीं लेकर आ पा रहें क्या कमिटमेंट आप मुझसे रोज एक हफ्ता और एक दिन का करें जेडी सी मुझे उत्तर देते हैं कि हम ओसियां को एक भी रोड नहीं देखे तो मैंने का कैसे नहीं देंगे फिर आपने ये फ्यूटाइल एकसरसाइस क्यों कराई हर शाख पे उल्लू बैठा है मुझे लगता है उन्होंने इस शेर को बहुत सीरियसली अडॉप्ट कर लिया और उल्लू बनाने की ये प्रक्रिया करते रहे हमारे साथ मीठी गोलिया देते रहे ये सरकारी अफसर शाई जनप्रतिनिद्यों को गोली देने का काम कर रही है ओसियां से आपकी कोई आये नहीं है पास्ट में ओसियां से जेडिये को स्विक्रित हुई है सड़के वो कैसे हुई मैं तो जानना चाहती हूँ कि ये जो पूरी एक एकसरसाइस चल रही थी यका एस को आपने कर दिया क्यों आपने एफस किया ये फ्यूटाइल एकसराइस क्यों करवाई गावों में उन सब को पता है कि यहां पर प्रस्ताब बने इस रोड के लिए वो निरंतर आते वो जेडिये में भी जाते हमारे यह पॉलिटिकल चेतना बहुत है और वो पूछते इन रहते के टेंडर कब होगा क्यूं आपने किया और अगर जो कॉंसलिटेट इड़ फंड चावाल इस रोडों का लिया वित्यवर्श में वो अगर इन रोडों पे एग्सास नहीं किया जाएगा तो किधर एग्सास किया जाएगा उस फंड को कियो और किसी और जगे क्यो प्रगती पहले पहले आज आप कहरें कि नहीं देंगे तो आपको साल भर पहले नहीं पता था आप हमें दो साल पहले कहते थे हम उसके लिए और कोई revenue sources डूनने की कोशिश करते कि हम उन रोडों छे महीने पहले आज आप मार्च में हमें कह रहें कि हम नहीं देंगे उदर आप 10 करोड के प्रस्ताव ले चुके हैं हमारे से missing link पे कहां से हम इनको 44 रोडों को adjust करेंगे सच बात पूछिए तो उन्हें एक दिन महफिल सजाने का शौक आया सच बात पूछिए तो उन्हें एक दिन महफिल चलाने का शौक आया मैंने देखा कि क्या हुआ यका यकिन दो दिन मुए वो सनम जो खुदा बन गए उनका दीदार करना मना है वो सनम जो खुदा बन गए उनका दीदार करना मंतरी जी का मिरे को दीदार इन नहीं हो रहा उनके मेह फिल में जब कोई आए उनके मेह फिल में जब कोई आए तो पहले अपनी नज़रें जुका कर आए समझ वालों समझ लेना समझ से काम लेना समझ में काश आ जाए समझना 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 तो इतना ही कहना स्थीफा देना मैं उस महफिल कहसा नहीं थी उस दिल मुझे मत ऐसे तंग कीजिए और हैंट टीसिंग कीजिये मैं तो बीस में भी अपनी जगे थी तेईस में भी अपनी जगे थी आज भी सही जगे खड़ी हुँ somebody who is a convict begging for mercy can be the minister फिर मैंने फिर सोचा कि चलिए political revengeful attitude इनी दो दिन में क्यों हुआ इसी दो दिन के अंदर ऐसा क्या घटना क्रम हो गया तो मैंने पूछा मैंने पूछा अर्सकरी बंदे परवर से मैंने अर्सकरी बंदे परवर से क्यो सितम ढ़ा रहे हो हम पर मैंने अर्सकरी बंदे परवर से क्यों सितम ढ़ा रहे हो हम पर बात सुनकर हसकर मुस्करा कर वो बोले हमसे टकराना मना है मैंने भी मुस्करा कर कह दिया मैंने भी मुस्करा कर कह दिया गलत में हां से हां मिलाना मेरी विरासत नहीं है प्रियंका गांधी जी के नारे को आत्मसाद कर रही हूँ लड़की हूँ लड़ सकती हूँ दुरापती नहीं हूँ बहरी क्रिशन की आवशक्ता नहीं है मुझे अपनी रक्षा के लिए मैंने दस साल जबर के अंधेरों में जिन्दगी गुजारी है मैंने दस साल दोज़क पे सजडे किये हैं इस धरती पे दोज़क का नाम कारागरा को कहता है उसी कारागरा पे मैंने दस साल सजडे किये हैं मैंने काटों से नई फूलों से धोके खाए हैं मैं सहारों से धोका खाई हूँ अब सहारों से बच के चलती हूँ मैं राजिस्तान इस मरनों के प्रदेश में महिलाओं की और विरांगनाओं की दबंग आवास बन कर गुंज रही हूँ मेरा दोष टेम मेरा दोष टेम मेरा दोष क्या है plutôt मेरी वारदाद कि है मेरी वारदात कुछ भी नहीं मेरी वारदात कुछ भी नहीं हाँ थी मैं पार्टी के प्रती फर्माबरदार थी मंतरी मौदे आलाकमान को भी चुनौती दे सकते हैं मैं तो जोटी सी कारी करता हूँ बावफा फर्माबरदार हूँ अपने दल के उप्रती मुझे इस दोट दिन के घटना करम पे अफसोस होता है और मैं कह देना चाहती हूँ क्या पता एक रवया शायद उन्होंने सोच लिया हूँ कि हम तो डूबेंगे जो डूबेंगे सनम तुमको भी साथ ले कर जाएंगे तो मैं नहीं डूबूँगी मैं तो पहले भी नहीं आई थी राठोर साब ने बिल्कुल कर दिया मैं तो रंधावाजी को धन्यवाद देना चाहती हूँ जो रिट्रेक्ट कराए सारे स्तीफे नहीं तो आज मंजर कहीं कुछ और होता मैं तो उस वक्त भी साथ में नहीं थी